हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू सिक्स फ्लेवर्स किचन आज हम बनाएंगे हर्याली बिर्यानी प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन भी दबा दीजिए तांके हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए यह हमने बिर्यानी के यह हम लेंगे एक तैन और उसमें डालेंगे चाथ टेबल स्पोन ओएल इसे गरम कर लेंगे इसमें मैं डालों भी तो लंबे कटे हुए प्यास और इने हम थोड़ी तेर भून लेंगे इसमें हम डाल देंगे चम्मच जिब्रित गार्लिक पेस्ट टेबल स्पून इसमें हम डाल देंगे कटा हुए तमाटर इसमें हम डाल देंगे नमक चम्मच तासे हमारे प्याज़ अब मेतर जल्दी से गल जाएं और इसे हम तमाटर के गलने कर बूनने के लिए छोग देंगे अब हम इसमें डाल देंगे एक बंग पाय लक तो जिसे मैंने ब्लांच किया है तो इसे भी ग्मिनुट के लिए भूम लेंगे याज के अब अब हम डाल देंगे एक एक टेज़ च़न कातके डाल में इसमें डाल देंगे आज कप धनाय और फोड़ा ठंड़ा होने एक तेज़ पत्ता एक बड़ी लैची दाल चीनी दो हरी लैची तीन चार लॉंग और चार पांक कली मेच इन सब को हम तो में सब भूम लेंगे और इसमें डाल देंगे हम अपना पेज को हमने अभी बनाया इसमें हम डाल देंगे दो टेबल स्पून क्रीम अमुल फ्रेश क्रीम जा मलाई और दो टेबल स्पून हम डाल देंगे दही इनको हम मिक्सर देंगे इसमें और एक तो मिनट की लिए से भी हम भून देंगे थोड़ा सा हम डेल डाल देंगे ग्रीन फूट कलर और यह ऑप्शनल है अब हम इसमें डाल देंगे अपनी सब्जियां यह मैंने लिए है पनी टेड़ कप गोबी गाजर और थोड़े से मटर सब्जियों को हमने ब्लांच कर लिया है यह हम इसमें डाल देंगे अब हम इसमें डाल देंगे लाल मर्च पाउडर नमक हमने पहले पहले डाल दिया था और हम डाल देंगे बिर्यानी मसाला दो चमाच जीजा पाउडर एक चमाच अब हम इसके उपर लगा देंगे अपने बॉयल की होई चावल के लिए अब हमने चावल को 60-70 परसेंट का कुप्पी आ है इसके उपर हम डाल देंगे थोड़ा से कटा हुआ धनिया थोड़ा से कटा हुआ पदीना थोड़ा से डाल देंगे फ्राइड अटनियां विश्च अमच अब देंगे देशी घीर हो कुछ द्रॉप्स हम डाल देंगे ग्रीन कलर के कहीं और कुछ द्रॉप्स हम डाल देंगे यलो कलर के और इसे हम धब कर दम पर दस मिनट के लिए छोड़ देंगे अगर आपको लगे कि आपके पतिले का तला पतला है तो आप इसके रिचे तबा रख सकते हुआ हमें अपना गैस बंकी होई दस मिनट हो गए हैं अब हम अपने ब्रयाना के चेक करेंगे सब करेंगे हमारी हर्याली बिर्यानी बन के त्यार है आप भी इसे ट्राइ कीजिए और अपने एक्स्पिरेंस हमारे से शेर कीजिए